Hello friends, welcome to study news. आज हम इस वीडियो में भारत की दो महत्वपूर्ण नदियों के बारे में बात करेंगे, जिसमें से एक है गंगा और एक है ब्रह्मपुत्र नदी। गंगा नदी उत्तर भारत में बहने वाली एक महत्वपूर्ण नदी है, जो उत्तर भारत में रहने वाले लोगों के जीवन में एक महत्वपूर्ण भूमिका अदा करती है। गंगा नदी लोगों के लिए पीने योग्य पानी, सस्ता परिवहन, बिजली और आजीविका प्रदान करती है। आपने देखा ही होगा कि उत्तर भारत में जितने भी बड़े शहर हैं वो गंगा नदी के किनारे बसे हुए हैं। गंगा नदी धार्मिक रूप से भी बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि हिंदू धर्म को मानने वाले लोग इसकी पूजा करते हैं। और ब्रह्मपुत्र की बात की जाए तो ब्रह्मपुत्र नदी पूर्वी भारत में बहने वाली एक महत्वपूर्ण नदी है, जो चाइना से बहती हुई भारत में अरुणाचल प्रदेश से होते हुए बंगाल की खाड़ी में जाकर गिरती है। तो इस वीडियो में हम इन्हीं दोनों नदियों के बारे में बात करेंगे, इन दोनों नदियों की विशेषताओं के बारे में और इन नदियों के सहायक नदियों के बारे में और इन दोनों नदियों पर राष्ट्रीय जलमार्गों के बारे में भी बात करेंगे। सो लेट्स स्टार्ट. नदी किसे कहते हैं? एक नदी प्राकृतिक रूप से flowing watercourse होता है, जो आमतौर पर मीठे पानी का स्रोत होता है। नदी पहाड़ों से, झरनों से, ग्लेशियर से बहती हुई समुद्र में जाकर मिलती हैं और कुछ जगह पर नदी ज़मीन पर बहते हुए ही सूख जाती हैं। छोटी नदियों को धारा, नाला, ब्रुक, रिवॉलेट और रेल कहा जाता है। छोटी नदियों को अलग-अलग स्थानों पर अलग-अलग नाम से पुकारा जाता है, जैसे यूएसए में रन कहा जाता है, स्कॉटलैंड में बर्न कहा जाता है और इंग्लैंड में बीक कहते हैं। गंगा नदी की बात करें तो गंगा नदी उत्तर भारत में बहने वाली भारत की सबसे लंबी नदी है, जो भारत और Bangladesh में बहती है। इसकी लंबाई लगभग 2704 किलोमीटर है। गंगा नदी भारत के राज्य Uttarakhand में पश्चिमी हिमालय के Gangotri Glacier से निकलती है और भारत और Bangladesh के गंगा के मैदान के माध्यम से दक्षिण और पूर्व में बहते हुए बंगाल की खाड़ी में जाकर गिरती है। गंगा नदी को भारतीय लोगों के लिए जीवन रेखा भी कहा जाता है। यह एक पवित्र नदी है और इसे हिंदू धर्म में देवी गंगा के रूप में पूजा जाता है। इस नदी के किनारे बसे महत्वपूर्ण शहरों में इलाहाबाद, ढाका, बहरामपुर, विक्रमपुर, कन्नौज, काशी, कोलकाता, मुर्शिदाबाद और भी शहर हैं। इस नदी में लगभग 140 मछलियों की प्रजाति और उभयचरों में 90 प्रजातियां मौजूद हैं। गंगा नदी में घड़ियाल और एशियाई डॉल्फिन भी पाए जाते हैं।
गंगा नदी संकीर्ण हिमालय घाटी के माध्यम से दो सौ छप्पन किलोमीटर तक बहने के बाद गंगा ऋषिकेश में पहाड़ों से निकलती है, फिर हरिद्वार के तीर्थ शहर में गंगा के मैदान में बहती है। गंगा Uttarakhand के देवप्रयाग शहर में भागीरथी और अलकनंदा नदियों के संगम पर शुरू होती है। गंगा नदी की सहायक नदियों की बात करें तो बाएँ तरफ से बहने वाली नदियों में रामगंगा, गोमती, घाघरा, गंडक, भूरी गंडक, कोसी, महानंदा और ब्रह्मपुत्र नदी है। और दाएँ तरफ की सहायक नदियों में यमुना, तमसा जिसे टोंस नदी भी कहते हैं, सोन नदी, फल्गु नदी और दामोदर नदी महत्वपूर्ण है। नेशनल वाटरवे संख्या एक की बात करें तो यह गंगा नदी में ही है। ये वाटरवे भागीरथी, गंगा और हुगली नदी जो प्रयागराज से हल्दिया तक चलती है। इस वाटरवे की लंबाई 1620 किलोमीटर है, जो भारत का सबसे लंबा jalmarg है। गंगा नदी के मैदानी क्षेत्र में बहने के कारण इस पे कोई बहुत ज़्यादा बांध तो नहीं है, लेकिन एक प्रमुख बैराज फरक्का फरक्का में 1975 में खोला गया था। फरक्का उस बिंदु के करीब स्थित है जहां नदी का मुख्य प्रवाह Bangladesh में प्रवेश करता है और यहीं से हुगली नदी का प्रवाह शुरू होता है। और एक बांध है टिहरी बांध, जो गंगा नदी की सहायक नदी भागीरथी नदी पर बना हुआ है। और गंगा नदी के सहायक नदी सोन नदी पर भी बाण सागर बांध बनाया गया है। अब बात करते हैं ब्रह्मपुत्र नदी की। ब्रह्मपुत्र नदी को तिब्बत में यारलुंग सांगपो कहा जाता है। ये एक ट्रांसबाउंड नदी है, क्योंकि ये नदी अचानक अरुणाचल प्रदेश में यू आकार में मुड़ जाती है, इसीलिए इसे ट्रांसबाउंड नदी कहते हैं। ये तिब्बत, भारत और Bangladesh में बहती है। ये विश्व की पंद्रहवीं सबसे लंबी नदी है। ब्रह्मपुत्र नदी का उद्गम मानसरोवर झील से होता है। मानसरोवर झील तिब्बत में हिमालय के उत्तरी किनारे पर स्थित कैलाश पर्वत के पास है। मानसरोवर झील से निकलने के बाद यह तिब्बत के दक्षिणी भाग में बहती हुई अरुणाचल प्रदेश में बहती है। इसके बाद असम की घाटी के माध्यम से ब्रह्मपुत्र नदी Bangladesh में जमुना नदी के नाम से प्रवेश करती है। अंतिम में यह डेल्टा बनाती हुई बंगाल की खाड़ी में गिरती है। ब्रह्मपुत्र नदी की लंबाई लगभग तीन हज़ार नौ सौ उनहत्तर किलोमीटर है। ब्रह्मपुत्र नदी का क्षेत्र सिंचाई और परिवहन के लिए महत्वपूर्ण है। ब्रह्मपुत्र की सहायक नदियों में बाएं तरफ से मिलने वाली नदियों में दिबांग नदी, लोहित नदी, धनसिरी नदी और कोलंग नदी है। और दाएँ तरफ से मिलने वाली नदियों में केमांग नदी, मनस नदी, बेकी नदी, तिस्ता नदी और सुबनसिरी नदी है। ब्रह्मपुत्र नदी पर डैम्स और बैराज की बात करें तो चाइना ने हाल ही में इस नदी पर पाँच बांधों की श्रृंखला की योजना बनाई है। ये बाँध झांगमू हाइड्रो पावर स्टेशन के नाम से निर्मित होंगे। झांगमू पावर स्टेशन की क्षमता लगभग 510 मेगावाट होगी। ब्रह्मपुत्र नदी पर भारत का एक महत्वपूर्ण जलमार्ग उपस्थित है, जिसे राष्ट्रीय जलमार्ग संख्या दो के नाम से जाना जाता है। इसकी स्थापना 1988 में की गई थी। इसकी लंबाई आठ सौ इक्यानवे किलोमीटर है। इस वाटरवे का एक फिक्स्ड टर्मिनल है, जिसका नाम है पांडु पोर्ट। और ये और ये जलमार्ग धुबरी पोर्ट से होते हुए तेजपुर, सिलीघाट, डिब्रूगढ़ और सदिया तक जाता है। तो ये थी पूरी जानकारी इन दो नदियों के बारे में। So thanks for watching this video. Please like, subscribe और कमेंट।